हेलो स्टूडेंट, तो स्वागत है आपका Struggle Study Academy में। तो आज के इस वीडियो Lecture में हम लोग देखेंगे वैद्युत आवेश एवं क्षेत्र, यानी chapter 1, जिसे हम लोग electric charge and field कहते हैं। और इसमें बहुत सारा हमने वीडियो अपलोड कर दिया है, सो अगर आप उसको भी देखना चाहते होंगे तो नीचे लिंक दिया हुआ है डिस्क्रिप्शन में, ज़रूर वहाँ से भी पढ़ लें, राइट। तो आज के इस वीडियो Lecture में हम लोग देखेंगे एक समान विद्युत क्षेत्र में द्विध्रुवों पर बल आघूर्ण और बल। तो इसका ये टॉपिक से रिलेटेड जो है परीक्षा हॉल में कैसे आएगा प्रश्न, तो बोलेगा यहाँ पर प्रश्न इस तरह पूछेगा कि एक समान विद्युत क्षेत्र में द्विध्रुवों पर लगने वाला बल आघूर्ण तथा नेट बल बताएँ या कुल बल बताएँ। तो इसको देखिए अब हम लोग कि कैसे करेंगे इसको, ठीक है। तो सबसे पहले तो मैं आपको बता दूं, थोड़ा सा फिगर समझ लेते हैं हम, है ना। तो यहाँ पर देखिए कि हम क्या करेंगे, सबसे पहले तो एक समान यहाँ पे बोला है ना, एक समान विद्युत क्षेत्र, यानी विद्युत क्षेत्र कैसा है तो एक समान है। तो हम लोग एक समान विद्युत क्षेत्र बना लेंगे, यानी कि ये कुछ इस प्रकार रहेगा, यानी ये एक दूसरे के समांतर रहेंगे, है ना। और बोल रहा है कि एक समान विद्युत क्षेत्र में द्विध्रुव पर, यानी कि एक द्विध्रुव है जो कि इस एक समान विद्युत क्षेत्र में स्थित है, तो वो किस तरह रहेगा दोस्तों, तो हम यहाँ पर रख देते हैं। तो हमने यहाँ पर एक समान विद्युत क्षेत्र में हमने क्या किया, यानी कि ई में हमने एक द्विध्रुव रख दिया। अब द्विध्रुव किसे कहते हैं, कैसे बनता है दोस्तों, तो आप जानते हैं यहाँ पे माइनस क्यू आवेश रहेगा, है ना, माइनस क्यू आवेश तथा प्लस क्यू आवेश से मिलकर बनते हैं द्विध्रुव, है ना। और जिनके बीच का अल्पतम दूरी क्या होता है, टू ए, राइट। अब यहाँ पर ध्यान दीजिए कि ये जो एक समान विद्युत क्षेत्र उत्पन्न हो रहे हैं, ये कैसे उत्पन्न हो रहे हैं, तो क्वेश्चन बहुत ही अच्छा है। तो अगर आप पढ़े होंगे तब तो इसका आंसर दे देंगे कि सर यहाँ पर कोई प्लस आवेश है पहले ही से प्रेजेंट, तो उसी के कारण ये विद्युत क्षेत्र उत्पन्न हो रहे हैं। क्योंकि विद्युत क्षेत्र किस में से उत्पन्न होते हैं, जब कोई आवेश रखा रहता है तब उसके चारों तरफ जो क्षेत्र बनते हैं उसे हम लोग विद्युत क्षेत्र कहते हैं, है ना। तो यानी कि यहाँ पर कोई प्लस आवेश है। और ये कैसे हम लोग जानेंगे कि ये प्लस आवेश है, क्योंकि यहाँ पर देखा जाए तो आप जानते हैं कि प्लस आवेश से क्षेत्र रेखाएं जो होते हैं बाहर निकलते हैं, और माइनस आवेश में क्या होता है, समाप्त हो जाते हैं, क्योंकि हमने आपको वैद्युत बल रेखाओं को बताया था।
तो चलिए सबसे पहले हम लोग क्या कर लेते हैं, तो हमने बताया ना कि ये प्लस आवेश, आप वैद्युत बल रेखाओं की परिभाषा वगैरह में पढ़ लिए होंगे कि प्लस आवेश से जो वैद्युत बल रेखाएं होती है क्या होती है, निकलती है और माइनस पर समाप्त हो जाती है। तो ये प्लस है जिस कारण ये क्या हो रहा है, वैद्युत क्षेत्र रेखाएं बाहर निकल रही है, राइट। तो ये कॉन्सेप्ट अभी आपको फील होगा कि नहीं कहाँ अभी यूज हो रहा है, है ना। तो सबसे पहले जो ये अभी तक जो बना हुआ है फिगर, ये बारे में हम लोग लिख लेंगे, है ना, कि माना एक समान विद्युत क्षेत्र में एक द्विध्रुव, इसका नाम धर लेते हैं ए बी, रखा हुआ है, ठीक है ना। तो वही यहाँ पर लैंग्वेज लिख के रखे हैं। तो लिखा हुआ है कि माना ए बी एक विद्युत द्विध्रुव है जो थीटा कोण पर रखा गया है। अब इस द्विध्रुव को हमने बोला कि थीटा कोण पर रखे हैं, ठीक। यहाँ पर किस कोण पर, थीटा कोण पर रखा गया है। किसको, तो विद्युत द्विध्रुव को किसमें रखा गया है, एक समान विद्युत क्षेत्र में रखा गया है। चलिए अब उसके बाद देखा जाए तो प्लस क्यूब आवेश क्या होगा, इस प्लस क्यूब आवेश पर एक प्रतिकर्षण बल लगाएगा, है ना। कैसे लगाएगा, ये वाला इधर डायरेक्शन में लगाएगा और ये वाला इसके डायरेक्शन में लगाएगा, है ना। तो ये वाले को भी ढकेलेगा और ये वाले का, लेकिन यहाँ पे देखा जाए तो ये जो है आवेश, ये बहुत ज़्यादा शक्तिशाली होने के कारण इसको ढकेल देता है। तो ये इस डायरेक्शन में जाता है, तो यानी कि इसके द्वारा बल लगा इस पर, किस डायरेक्शन में, इस डायरेक्शन में, यानी कि इस डायरेक्शन में एक बल लगेगा जिसे हम लोग एफ से सूचित करेंगे। और आप पढ़ चुके हैं कि यहाँ पर बल जो एफ बराबर दो, आप तो जानते हैं कि बल एफ बराबर सर एम ए होता है, द्रव्यमान गुणे त्वरण, लेकिन यहाँ पर इसका नहीं यूज करना है ना। आप ये भी पढ़ चुके हैं कि एफ ई बराबर क्या होता है, तो एफ बटा में क्यू, राइट। तो अगर मैं पूछूं यहाँ से कि एफ क्या होगा, तो क्यू इधर भाग में है और इधर जाएगा तो क्या हो जाएगा, गुणा में हो जाएगा। So F is equal to क्या हो जाएगा, ई इंटू क्यूब हो जाएगा। चलेगा। चलिए, तो यहाँ पे जो बल लग रहा है एफ बराबर क्या लग रहा है, क्यू इंटू ई लग रहा है। उसी प्रकार अब ये जो प्लस है इस माइनस को क्या करेगा, अपने ओर आकर्षित करेगा। क्यों, क्योंकि चिन्ह क्या है, विपरीत है। तो जब विपरीत है तो एक फोर्स जो है इस डायरेक्शन में लगेगा, जिसे हम लोग कहेंगे ये प्लस क्यू, ये प्लस क्यू आवेश के कारण इस प्लस क्यू आवेश पर लग रहा है, द्विध्रुवों के प्लस क्यू आवेश पर, इसलिए ये जो बल होगा ये प्लस का होगा। लेकिन यहाँ पे देखा जाए तो जो बल है, बल का परिमाण तो उतना ही होगा, लेकिन डायरेक्शन क्या हो जाएगा, चेंज हो जाने के कारण ये जो बल होगा ये माइनस में होगा, यानी माइनस क्यू ई होगा।
राइट। चलिए इतना समझ में आ गया। तो अब इसी चीज़ को हम लोग लिखेंगे यहाँ पर। तो अब यहाँ पर देखिए, अब ये फिगर आपको समझ में आएगा। अभी भी कुछ बोलिए सोच रहे होंगे कि सर ये डॉटेड लाइन क्यों है, तो इसके बारे में भी हम बताएंगे आपको, है ना। तो अब चलिए स्टार्ट करते हैं हम लोग। तो यहाँ पे हमने लिखा है, पहले तो सबसे पहले यहाँ पर ऊपर हेडिंग डाला हुआ है ना कि एक, एक समान विद्युत क्षेत्र में द्विध्रुव पर, यहाँ पे देखिए लास्ट में बल लिखा हुआ है ना, यानी कि आपको ये भी बताना है कि इस द्विध्रुव पर एक समान विद्युत क्षेत्र में रखने पर कितना कुल बल लग रहा है, यानी नेट बल भी आपको बताना है, ठीक। तो यहाँ पे देखिए कि द्विध्रुव के प्लस क्यू आवेश पर, यानी ये हमारा द्विध्रुव है, इसके प्लस आवेश पर विद्युत क्षेत्र की दिशा में, ये हमारा विद्युत क्षेत्र की दिशा है ई, है ना। विद्युत क्षेत्र की दिशा में एक बल एफ बराबर प्लस क्यू ई लगता है। अभी हमने बताया कि एफ बराबर क्या लग रहा है, प्लस क्यू ई लग रहा है। और माइनस क्यू आवेश के, माइनस क्यू आवेश पर विद्युत क्षेत्र की दिशा के विपरीत एक बल एफ बराबर माइनस क्यू ई लगता है। यानी कि दूसरा जो बल है ये क्या है, विद्युत क्षेत्र। अब देखिए विद्युत क्षेत्र का डायरेक्शन इधर है, ये जो रेड कलर से आपको बनाया गया है ना, इसका डायरेक्शन इधर है, लेकिन माइनस क्यू आवेश के कारण जो ये बल है ये किस इधर लग रहा है, तो विद्युत क्षेत्र के विपरीत दिशा में लग रहा है, है ना। और ये कितना है, तो एफ बराबर माइनस क्यू ई लगता है। इसलिए यहाँ पे लिखा हुआ है, इसलिए द्विध्रुव पर लगने वाला कुल बल, तो कुल बल बराबर क्या हो जाएगा, अब देखा जाए तो प्लस क्यू आवेश पर लगने वाला बल जो है एफ बराबर क्यू ई, और यहाँ पे माइनस क्यू आवेश पर लगने वाला जो बल है माइनस क्यू ई है। तो एफ नेट यानी कि द्विध्रुवों पर पूरा कुल बल कितना लगेगा, तो सिंपली ये वाला बल प्लस ये वाला बल, है ना। तो यहाँ पर वही लिखा है F net is equal to, यानी कि एफ कुल भी लिख सकते हैं आप, है ना, कुल बल। तो नेट फोर्स क्या हो जाएगा, क्यू ई यानी कि एफ प्लस एफ हो जाएगा, है ना। लेकिन यहाँ पे देखा जाए तो एक जो एफ है ये माइनस में है ना, तो यहाँ पे लिखा गया क्यू ई प्लस कोष्टक में माइनस क्यू ई, और यहाँ पे देखा जाए तो ये माइनस प्लस माइनस हो जाएगा, ये और ये कट के जीरो देगा हमारा। अब इससे क्या समझ में आ रहा है, तो अर्थात एक समान विद्युत क्षेत्र में द्विध्रुव पर लगने वाला बल शून्य होगा। यानी कि जब एक समान विद्युत क्षेत्र में हम लोग वैद्युत द्विध्रुवों को रखते हैं तो उस पर जो लगने वाला कुल बल का मान होगा वो क्या होगा, शून्य हो जाएगा। यानी कि इस द्विध्रुवों को ऐसा नहीं है कि बल लगेगा तो इस द्विध्रुवों को आगे बढ़ाएगा चाहे कुछ भी, ऐसा कुछ भी नहीं होगा। यानी द्विध्रुव जो है एक ही जगह पर रहेगा, है ना, इस पर कोई भी बल कार्य नहीं करेगा। अतः द्विध्रुव गति नहीं करेगा। वही हमने अभी समझाया कि जो द्विध्रुव है वो गति नहीं करेगा किसी प्रकार का। चलिए, तो अब गति नहीं करेगा तो क्या तब फिर इसमें क्या करेगा, तो ये हम बता दें कि ये जो विद्युत द्विध्रुव है ये क्या करेगा कि ये अपने एक्सिस के अकॉर्डिंग घूमेगा, यानी कि घूम सकता है। कैसे? तो यहाँ पर बलों का युग्म काम कर रहा है और बलों का युग्म काम करने के कारण यानी कि बलों का जोड़ा यहाँ पर लगेगा। अब बलों का जोड़ा लगेगा तो इस डायरेक्शन में लगेगा तो ये इधर जाएगा और ये इस डायरेक्शन में लगेगा तो इधर घुमाएगा, है ना। तो यहाँ पे हम लोग देख लेते हैं कि लिखा हुआ है कि लेकिन माइनस क्यू तथा प्लस क्यू पर लगने वाला बल संरेखित नहीं है, संरेखी नहीं है, यानी एक ही रेखा में नहीं है। माइनस बोल रहा है लेकिन कि माइनस क्यू आवेश तथा प्लस क्यू आवेश पर जो लगने वाला जो बल है वो संरेखी नहीं है, ये भी बताया गया। देख सकते हैं आप, इसके दोनों छोर पे लग रहे हैं, न कि एक ही रेखा पे लग रहा है, है ना। इसलिए इसलिए द्विध्रुवों पर एक बल युग्म कार्य करता है। इसलिए क्या होता है कि इस द्विध्रुवों पर बल युग्म काम करता है, यानी बलों का जोड़ा लगता है यहाँ पर, ठीक है। जो द्विध्रुवों को विद्युत क्षेत्र की दिशा में संरेखित करने की कोशिश करता है, यानी कि जो क्या कार्य, दो को बल युग्म मतलब बलों का जोड़ा इस पर कार्य करता है, जो क्या करता है इस द्विध्रुवों को इस विद्युत क्षेत्र के समांतर करने का कोशिश करता है, है ना। यानी कि जिस दिशा में आपका विद्युत क्षेत्र है उसी दिशा में द्विध्रुवों को भी करने का कोशिश करता है। तो जब कोशिश करता है तो इस पर क्या लगता है, बल आघूर्ण लग जाता है, जो कि इस द्विध्रुवों को घुमाने का काम करता है। ये बल बल आघूर्ण कहाँ से आए, तो ये जो है बलों के युग्म से आए, है ना। तब बल आघूर्ण बराबर निकालेंगे हम लोग, तो इसलिए यहाँ पे लिखेंगे कि तब बल आघूर्ण, जिसका हम लोग इंतजार कर रहे थे, जिसका व्यंजक प्राप्त करना है, अब उसी का बारी आ चुका है। तो बल आघूर्ण बराबर होता है बल गुणे बलों की लंबवत दूरी, है ना। तो यहाँ पर देखा जाए तो बल क्या है हमारा, तो बल आघूर्ण को टाउ से सूचित किया जाता है, हमने टाउ लिख दिया यहाँ पर, बराबर बल, बल क्या है हमारा, फोर्स यफ काम कर रहा है ना, तो यफ हमने लिख दिया। अब बलों की लंबवत दूरी, तो यहाँ पे ध्यान दीजिएगा, मैं इसे रफ साइड में समझा दूँ। तो यहाँ पे देखिए कि अगर मैं इस बल को और भी पीछे बढ़ाऊँ तो ये इस डायरेक्शन में बढ़ेगा और इसको इस डायरेक्शन में खींचे, तो अब बताइए कि इन दोनों बलों के लंबवत कौन सा दूरी होगा, यही होगा अगर मैं इस तरह खींच दूँ तो, राइट। और इसके बीच का कोण कितना बन जाएगा, नब्बे डिग्री। तो कहने का मतलब है ये ए है, ये बी है, तो इसका नाम धर देते हैं सी। तो यानी लंबवत दूरी क्या हो जाएगा, ये बी सी हो जाएगा, बी सी, ठीक है। बल गुणे बलों की लंबवत दूरी। तो यहाँ पे देखिए बल का मान एफ रख दिया और बलों की लंबवत दूरी क्या रख दिया हमने, तो यहाँ पे हमने बताया ना क्या हमने रख दिया है, बी सी, राइट। चलिए तो अब देखा जाए तो बल यहाँ पे देख लिया जाए तो हम लोग बल एफ का तो मान हमें पता है कि एफ बराबर क्यू ई है, खाली केवल परिमाण लेना है दोस्तों यहाँ पे, ठीक है। अब बात उठ रहा है कि सर एफ बराबर कौन सा मान रखें, माइनस क्यू ई की प्लस क्यू ई, तो हमारा आंसर होगा कि आप खाली केवल परिमाण रखेंगे, उसका दिशा नहीं, डायरेक्शन नहीं बताना है आपको, ठीक है। कोई भी बल का परिमाण आपको रखना है, तो बल तो समान ही है, खाली डायरेक्शन विपरीत है, तो आपको केवल खाली उसका परिमाण रखना है। यानी कि बल क्या है हमारा, एफ है, तो एफ को रहने देते हैं, अभी इसको समीकरण नंबर एक मान के छोड़ देते हैं। एफ का मान मालूम है हमें यहाँ से कि एफ बराबर कितना है, क्यू ई है। लेकिन अब बात उठता है कि इस बी सी का मान नहीं मालूम है, है ना। तो बी सी का जब मान नहीं मालूम है तो यहाँ पे देखिए आप कि एक समकोण त्रिभुज बन रहा है, क्योंकि ये लंबवत है ना, ये लंबवत दूरी है किसके, तो ये दोनों बलों के। यहाँ पे देखा जाए तो त्रिभुज बन रहा है ए बी सी, एक समकोण त्रिभुज बन रहा है, और हमें कर्ण दिया हुआ है, यानी द्विध्रुव का लंबाई टू ए है, और देखा जाए तो लंब निकालना है तो कर्ण और लंब, कर्ण और लंब किस में आता है, तो साइन थीटा में आता है या कॉसेक थीटा में। तो यहाँ पर हम लोग देखेंगे साइन थीटा, साइन थीटा बराबर क्या हो जाएगा दोस्तों, तो वही यहाँ पे लिखे हैं कि अब पुनः त्रिभुज ए बी सी में किसके लिए, तो बी सी के लिए, ठीक है, बी सी का मान रखने के लिए, बी सी का मान रहेगा तभी तो होगा। तो अब पुनः त्रिभुज ए बी सी में साइन थीटा बराबर क्या हो जाएगा, लंब बटा में आधा कर्ण हो जाएगा। अब लंब क्या है, तो लंब है यहाँ से देख सकते हैं आप बी सी है, तो हमने बी सी रख दिया है, और कर्ण क्या है हमारा, तो ए बी है, तो ए बी रख दिया हमने, राइट। अब देखिए बी सी का अगर हमें मान निकालना है तो बी सी को यहीं पर रहने देते हैं, ए बी को इधर भेज देते हैं, तो क्या हो जाएगा, ए बी गुणे साइन थीटा। अब ए बी का मान कितना है दोस्तों, ए बी का बताइए कितना मान है, तो टू ए है ना यहाँ पर, तो यहाँ पर रख देंगे टू ए, टू ए और ये साइन थीटा, राइट। यानी बी सी का मान कितना मिल गया, टू ए साइन थीटा। अब बी सी का मान इस समीकरण एक में रख देंगे, तो लिखेंगे यहाँ पे, इसलिए समीकरण एक से, समीकरण एक से क्या करेंगे हम लोग, एफ तो टाउ बराबर हम लोग एफ गुणे और बी सी का जगह पे क्या रखेंगे, two A sine theta, right. अब एफ का मान क्या होता है, तो एफ का मान क्यू ई होता है, है ना, क्यू ई लग रहा है ना बल यहाँ पर, तो क्यू ई यहाँ पर रख देंगे, राइट।
तो हमने यहाँ पे लिख दिया tau is equal to F के जगह पर क्यू ई, बाकी ये तो उसी तरह है, राइट। अब अगर हम लोग देखें तो क्या होता है, क्यू और टू ए एक जगह ले लेते हैं, ई को हमने यहाँ पे रखा और साइन थीटा, साइन थीटा को भी यहाँ पे रख दिया। अब देखा जाए तो पी बराबर यानी पी क्या है हमारा, तो द्विध्रुव आघूर्ण होता है, द्विध्रुव आघूर्ण बराबर क्या होता है, क्यू इंटू टू ए, यानी कि आवेश गुणे उसके बीच की अल्पतम दूरी है ना। तो यहाँ पे देखा जाए तो क्यू इंटू टू ए वही सेटिस्फाइड हो रहा है ना, तो इसके जगह पर क्या रख देंगे हम लोग, पी, और यहाँ पे ई और ये साइन थीटा, राइट। तो यानी कि टाउ बराबर यानी बल आघूर्ण बराबर पी ई साइन थीटा, यही बल आघूर्ण का व्यंजक है, ठीक। अब देखिए अगर आपको इसको सदिश रूप में लिखना है तो साइन थीटा हटा देंगे, क्रॉस लग जाएगा यहाँ पर। तो सदिश रूप में क्या हो जाएगा, वेक्टर लगा देते हैं ऊपर सदिश के लिए, है ना। तो vector tau is equal to vector P cross vector E हो जाएगा। अब यहाँ पे स्पेशल केसेज भी बन जाता है, है ना। क्या बन जाता है दोस्तों, तो यहाँ पे ध्यान दीजिएगा। स्पेशल केस में केस नंबर फर्स्ट, यदि थीटा बराबर जीरो हो या थीटा बराबर एक सौ अस्सी भी रख सकते हैं, यानी कि मान लीजिए कि कोई भी कोण पर नहीं रखा हुआ है, यानी कह दिया जाए कि इस द्विध्रुव को इस जो यहाँ पे विद्युत क्षेत्र है इसी के समांतर रख दिया जाए, तब क्या होगा, बल आघूर्ण जो इस पे बलों का युग्म कार्य कर रहा है उसका क्या हाल होगा। तो यहाँ पे देखा जाए तो टाउ जो होगा मिनिमम हो जाएगा। क्यों? क्योंकि P E sine zero degree, क्योंकि यहाँ पे थीटा का मान हमने बोला जीरो डिग्री, तो साइन जीरो डिग्री का मान जानते हैं आप जीरो हो जाता है, जीरो का इन सभी में गुणा कर देंगे तो क्या होगा, जीरो। इसलिए यहाँ पर जो है यानी कि अगर द्विध्रुवों को हम लोग विद्युत क्षेत्र के समांतर कर दें तो जो लगने वाला बल आघूर्ण होगा वो शून्य होगा, यानी कि दोनों बल युग्म कार्य नहीं करेगा। तो वही हमने लिखा है कि अर्थात द्विध्रुव और विद्युत क्षेत्र समांतर होंगे तब द्विध्रुवों पर कोई बल युग्म कार्य नहीं करेगा। समझ में आया दोस्तों? चलिए अब केस नंबर सेकंड ले लेते हैं। बोल रहा है कि यदि थीटा बराबर नब्बे डिग्री हो तब tau is equal to P sine नब्बे डिग्री हो जाएगा। और यहाँ पर देखा जाए तो साइन नब्बे डिग्री का जो मान है वन होता है, तो वन का गुणा पी ई में करेंगे तो क्या हो जाएगा, पी ई हो जाएगा। तो यहाँ पर क्या मिला कि जो टाउ है यानी बल आघूर्ण है वो मैक्सिमम होगा, यानी अधिकतम मान होगा। कब? जब इस द्विध्रुवों को लंबवत रखेंगे किसके, इस विद्युत क्षेत्र के, यानी कि ये विद्युत क्षेत्र हो गया और द्विध्रुवों को हम लोग इस तरह रखें लंबवत नब्बे डिग्री के साथ तब। तो यहाँ पर वही लिखा गया है टाउ मैक्स यानी अधिकतम बल आघूर्ण अधिकतम है ना, बराबर पी हो जाएगा, अर्थात बल युग्मों का आघूर्ण अधिकतम होगा। तो उम्मीद है यह वीडियो Lecture आपको समझ में आया होगा। चलिए इसका स्क्रीनशॉट दे देते हैं आपको। तो ये रहा हमारा पहला चलेगा, ये आप ले लीजिएगा। उसके बाद ये दूसरा, और ये थोड़ा सा और है नीचे, और उसके बाद ये है, और ये। उम्मीद है दोस्तों तो आपको वीडियो Lecture समझ में आया होगा। अगर समझ में आता है तो अपने दोस्तों को भी इस Channel से जोड़ें और आप भी जुड़े रहें, ठीक है। बेल आइकन दबा के रखें अगर सब्सक्राइबर है तो, अगर नहीं सब्सक्राइब किया है तो लाल बटन होगा, वहाँ पर क्लिक करके सब्सक्राइब कर लें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, धन्यवाद।